आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में current affairs के तीन टॉपिकों पर। और जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर, वह सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। तो तीन पॉइंट है इस वीडियो में, उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री और दिल्ली के नए लोकायुक्त कौन बने हैं और कोरोना के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी है, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो देखिए, पहली सूचना है इस वीडियो में, जो कि current affairs के हिसाब से क्वेश्चन आपका काफ़ी महत्वपूर्ण है कि उत्तराखंड में नए मुख्यमंत्री की शपथ किसने ली है। तो ये अभी हाल ही में पुष्कर सिंह धामी ने उत्तराखंड के जो हैं नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं और प्रधानमंत्री मोदी ने इनको बधाई दी है। तो ये इस प्रकार का क्वेश्चन आपका परीक्षा में बन सकता है। और इसी के बाद हम देखते हैं दूसरे महत्वपूर्ण पॉइंट को, और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें। तो देखिए, इसमें लिखा है कि उपराज्यपाल ने लोकायुक्त को दिलाई है शपथ, और इसमें लिखा है कि दिल्ली के उपराज्यपाल, यानी कि इस समय दिल्ली के उपराज्यपाल कौन हैं? अनिल बैजल। इनको भी ध्यान रखें आप ये। इन्होंने जो है सेवानिवृत्त न्यायाधीश हरीश चंद्र मिश्रा को यानी कि दिल्ली का लोकायुक्त के रूप में शपथ दिलाई है। यानी कि सीधा कहने का मतलब हमारा ये है कि दिल्ली के अभी हाल ही में लोकायुक्त बनाए गए हैं, इनका नाम है हरीश चंद्र। और इसमें लिखा है कि उपराज्यपाल हैं इस समय दिल्ली के अनिल बैजल, इस बात का आप लोग ध्यान रखें। और दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं इस समय अरविंद केजरीवाल। तो इनकी मौजूदगी में नए लोकायुक्त बनाए गए हैं दिल्ली में और इनका नाम है हरीश चंद्र। और इसके बाद हम देखेंगे आगे जो कि महत्वपूर्ण जानकारी है कोरोना के संबंध में, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन कंपटीशन में कई बार पूछे गए हैं। तो आगे हम देखते हैं। तो देखिए, इसमें लिखा है कोरोना पाबंदियां मार्च के बाद खत्म। और इसमें लिखा है कि जैसा कि आपको पता है कि कोरोना की काफ़ी लहर आपको देखने को मिली है भारत में, तो अब जो है लगभग सामान्य होने लगी है कंडीशन।
इसमें लिखा है कि केंद्रीय गृह सचिव ने महामारी कानून के तहत जारी सभी पाबंदियों को वापस ले लिया है और इससे संबंधित दिशा निर्देशों को जारी कर दिया है और कहा गया है कि 31 मार्च तक ये सभी पाबंदियां रहेंगी, इसके बाद ये सभी पाबंदी आपकी हट जाएंगी। लेकिन स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि मास्क और दो गज की दूरी होगी ज़रूरी। और इसमें दे रखा है कि सभी लोग फिर भी ध्यान रखें, क्योंकि काफ़ी विकराल रूप देखने को मिला था भारत में कोरोना के टाइम में, तो इसको ध्यान में रख के जो है फिर भी आप लोग जो है मास्क ज़रूर लगाएं और इसमें दो गज की दूरी का पालन करें, क्योंकि ये कहना है स्वास्थ्य मंत्रालय का। यानी कि इनका कहने का मतलब ये है कि कोरोना पाबंदियां ख़त्म तो हो रही हैं, फिर भी आप जो है कुछ ना कुछ नियमों का पालन करें। जैसे कुछ भीड़ वाली जगह में आप जाते हैं तो जो है कुछ नियमों का पालन कर सकते हैं आप लोग, क्योंकि अभी भी भारत में कुछ कोरोना के मरीज आ रहे हैं, लेकिन नाम मात्र की संख्या है, फिर भी ध्यान रखें इस बात का। और ये इसमें दे रखा है कि भारत सरकार ने 24 मार्च 2020 को पहली बार ये दिशा निर्देश जारी किए थे और 2022 चल रही है आपकी इस समय, तो ये दिशा निर्देश वापस ले लिए गए हैं। 31 मार्च तक ये बस दिशा निर्देश लागू हैं। अप्रैल से दिशा निर्देश खत्म होने जा रहे हैं, जो कि जानकारी दी गई है यानी कि दैनिक जागरण समाचार पत्र के माध्यम से। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel The Himalayan Study YouTube channel. धन्यवाद।